नमस्ते दोस्तों, मेरे चैनल Rasoi Darshan पे आप सभी का फिर से स्वागत है। आज मैं आपके साथ एक बहुत ही स्पेशल और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी एकदम नई तरह की एक Prawn recipe शेयर करूंगी। और ये रेसिपी के थंबनेल और टाइटल देख के आप लोग अब तक समझ ही गए होंगे कि ये रेसिपी कितनी ज़्यादा स्वादिष्ट होने वाली है, जो Prawn की हर एक रेसिपी को पीछे छोड़ जाएगी। ये मैं दावा करके आप सभी को कह सकती हूँ। टाइटल से ही पता चलती है ये कितनी ज़्यादा स्वादिष्ट होने वाली है और कोई भी रेसिपी को टक्कर दे सकती है। तो फिर चलिए जल्दी से इस Prawn Monmohini recipe को बना लेते हैं। मगर उसके पहले आप लोगों के पास रिक्वेस्ट है, आप लोग स्किप मत कीजिएगा और एंड तक ज़रूर देखिएगा, क्योंकि इसके हर एक स्टेप बहुत ही ज़रूरी है। रेसिपी बनाने से पहले मैं Prawn को काट रही हूँ ताकि रेसिपी देखने के साथ साथ Prawn मछली का काटने की तरीका भी आप लोग देख सके। पहले तो एक Prawn को बाएं हाथों की मदद से इस तरह से पकड़ रही हूँ और दाएं हाथों की मदद से इसकी जो फ्रंट लेग है उसे काट के क्लीन कर रही हूँ। मैं इसके माथे को नहीं काटूंगी, इसलिए ऐसे करके क्लीन कर रही हूँ। कोई चाहे तो दोनों आईज़ की पोर्शन से काट के क्लीन कर सकते हैं। फिर दोनों साइड से जो माथे की ये ढक्कन वाला पोर्शन है उसे भी अच्छे से थोड़ी थोड़ी करके कट रही हूँ ताकि ये अच्छे से क्लीन हो जाए। और फिर इसकी जो लेग्स है इसे अच्छे से काट के क्लीन कर रही हूँ और माथे के पीछे वाला पोर्शन भी क्लीन कर रही हूँ अच्छे से। और इसकी जो एंड में पूंछ है उसे मैं नहीं कट रही हूँ ताकि ये ऑल ओवर देखने में एकदम Prawn क्वीन स्टाइल लगे। इस Prawn को तो मैं क्लीन कर लिया है। इस तरह से सारी Prawn को मैं क्लीन कर लूँगी। तो चलिए ये अभी सारी Prawn को मैं क्लीन कर लिया है, इसे अच्छे से धो लेती हूँ। और अच्छे से धोने के बाद यहाँ पे मैंने सेवन Prawn को रखी है Monmohini recipe करने के लिए। इसके ऊपर थोड़ी सी नमक और थोड़ी सी हल्दी का पाउडर देके दोनों साइड से अच्छे से लगा के रख रही हूँ।
और अभी एक बार देख लेते हैं इस मनमोहिनी रेसिपी के लिए क्या-क्या इंग्रेडिएंट मुझे चाहिए। यहाँ पे है एक Tejpatta, जीरा, एक टीस्पून काला जीरा, एक टीस्पून शक्कर, हाफ टी स्पून Dhania powder, स्वाद अनुसार नमक, एक टीस्पून हल्दी का powder, one fourth teaspoon black pepper की पाउडर। और इस कटोरी में है सरसों का तेल, और इस कटोरी में है एक चम्मच khatta dahi, और इस कटोरी में है तीन हरे मिर्च, पाँच से छः Kaju और दो टीस्पून Posto जो एक साथ पेस्ट कर लूँगी। और इस कटोरी में है पेस्ट की हुई प्याज, और यहाँ पे है पेस्ट की हुई एक बड़ा सा टमाटर। तो फिर चलिए और वेट ना करते हुए इसे जल्दी से बना लेते हैं। अभी कढ़ाई को गरम करके सरसों का तेल ले रही हूँ और ये ऑयल भी अच्छे से गर्म हो चुकी है। इसके ऊपर मैं Prawn को दे रही हूँ। मैं यहाँ पे एक साथ दो Prawn को दे रही हूँ और इसे हल्का सा फ्राई कर रही हूँ। कोई चाहे तो थोड़ी सी ज़्यादा तेल देके एक साथ सारी Prawn को फ्राई कर सकते हैं, मगर ध्यान रहे ज़्यादा फ्राई नहीं करनी है, जस्ट हल्का सा ही फ्राई करनी है। यहाँ पे मैं Prawn को फ्राई करने की एक टिप्स आप सभी के साथ शेयर करना चाहूँगी, और वो है गर्म हुई तेल के ऊपर Prawn को देने से वो फोल्ड हो जाती है, मगर इस Prawn के अंदर से अगर एक स्टिक लगा दो तो वो जितनी चाहे फ्राई करो वो कभी भी फोल्ड नहीं होगी। Prawn के अंदर कैसे स्टिक लगा जाती है उसे मैं prawn tanduri में शेयर कर चुकी हूँ, आप चाहे तो एक बार देख लीजिएगा। अभी एक साइड हल्का सा फ्राई हो चुकी है, इसे मैं पलट रही हूँ और दोनों साइड से हल्का सा फ्राई कर रही हूँ। बातों बातों में ही सारी Prawn फ्राई हो चुकी है। इसके बाद कढ़ाई को थोड़ी सी क्लीन कर लिया है, क्योंकि बची हुई तेल में अगर मैं मसाला तैयार करती तो मसाला जो है वो जल जाने की चांसेस ज़्यादा रहती, क्योंकि Prawn को फ्राई करने के वक्त उसके अंदर से जो थोड़ी बहुत घी निकल आती है वो कढ़ाई में लग जाती है, और उसे करके कढ़ाई में जो भी मसाला यूज़ करो वो ज़्यादा से ज़्यादा जल जाने की चांसेस रहती है। मसाला तैयार करने के लिए दो से तीन चम्मच की जैसी तेल गरम कर लिया है। इसके अंदर दे रही हूँ एक Tejpatta को आधा आधा करके, फिर इनमें ऐड कर रही हूँ जीरा और काला जीरा। इसे थोड़ी सी इधर उधर करते हुए फ्राई कर रही हूँ। फिर इनमें ऐड कर रही हूँ शक्कर। शक्कर को इस तरह से देने से रेसिपी थोड़ी सी ज़्यादा कलरफुल हो जाती है। शक्कर तेल के अंदर अच्छे से मिक्सड हो जाने के बाद इनमें ऐड कर रही हूँ पेस्ट की हुई प्याज।
प्याज को हल्का सा ब्राउन करके पकाने के बाद इनमें ऐड कर रही हूँ पेस्ट की हुई टमाटर। टमाटर को भी प्याज के साथ अच्छे से मिक्स करते हुए थोड़ी देर के लिए पका रही हूँ। और फिर इनमें ऐड कर रही हूँ khatta dahi। Khatta dahi को इस टाइम पे देने की भी एक फ़ायदा है, क्योंकि इनमें से थोड़ी सी पानी निकल आएगी और वो पानी सारी मसाला को एक साथ अच्छे से पकाना में मदद करेगी। सारी मसाला अच्छे से पक जाने के बाद इनमें नमक और हल्दी का पाउडर के साथ साथ सारी पाउडर मसाला को एक एक करके दे रही हूँ। और उसके बाद सभी मसाला के साथ इस पाउडर मसाला को भी अच्छे से मिक्स कर रही हूँ। और सारी मसाला अच्छे से मिक्स्ड हो जाने के बाद इनमें ऐड कर रही हूँ Posto, Kaju और हरे मिर्च पेस्ट को। इस Kaju, Posto और हरे मिर्च को ज़्यादा देर तक पकाना नहीं है, इसलिए थोड़ी देर इधर उधर करके इनमें पानी ऐड कर रही हूँ। पानी भी यहाँ पे ज़्यादा नहीं ले सकती, मैं यहाँ पे दो कप के जैसी पानी यूज़ कर रही हूँ। और पानी के साथ सारी मसाला को अच्छे से मिक्स कर रही हूँ। और फिर मसाला थोड़ी सी उबलने के बाद Prawn को ऐड कर रही हूँ। सारी Prawn को इस तरह से उबलने के लिए छोड़ देती हूँ और थोड़ी थोड़ी देर में इसे इधर उधर करते रहना है, क्योंकि नीच में अगर जल जाएगी तो अच्छी टेस्ट नहीं आएगी। इस Prawn की जो ग्रेवी तैयार होगी वो ज़्यादा पतला भी नहीं होना चाहिए और ज़्यादा गाढ़ा भी नहीं होना चाहिए, मीडियम में रखनी है, क्योंकि इस मनमोहिनी रेसिपी की खासियत है इसकी ग्रेवी। आप लोग देख सकते हैं ये मनमोहिनी रेसिपी जो है वो एकदम रेडी है। इसे अभी एक प्लेट में ले रही हूँ। ये देखिए, ये जो Prawn Monmohini है ये एकदम रेडी है सर्व करने के लिए। मैं यहाँ पे दो कैरी पत्ता से इसे थोड़ी सी ही बस डेकोरेट कर लिया है। ये Prawn Monmohini recipe इतनी ज़्यादा स्वादिष्ट होती है कि आपके घर में अगर ख़ास मेहमान आए तो आप इसे इजीली सर्व कर सकते हैं। मेरे घर पे तो Prawn Monmohini रेडी हो चुकी है। आप भी जल्दी से जल्दी इसे बना लीजिए और इसकी स्वाद को एंजॉय कीजिए। और कैसी बनी है ये कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और अच्छी लगी है तो प्लीज़ एक लाइक कर दीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कर दीजिए।